हर साल की तरह इस बार भी फैंस बिग बॉस का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। इस बार भी हर किसी को यही इंतज़ार है कि बिग बॉस के घर में आखिर कौन-कौन नजर आएगा। अभी salman khan ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक नाम कंफर्म कर दिया है जो इस बार बिग बॉस के घर में ज़रूर नजर आने वाला है, और वो नाम है कुमार सानू के बेटे जान कुमार सानू का। जी हाँ, इस बार बिग बॉस 14 के घर में कुमार सानू के बेटे जान कुमार सानू ज़रूर दिखने वाले हैं। इस मौके पर आपको बताते हैं कुमार सानू के बेटे जान कुमार सानू से जुड़ी कुछ ऐसी बातें जो शायद आप ना जानते हों। जान कुमार सानू मशहूर सिंगर कुमार सानू के बेटे हैं और वो 26 साल की उम्र में म्यूजिक इंडस्ट्री में उतर गए हैं। साथ ही आपको बता दें कि जान कुमार सानू अपने पिता को अपना आइडियल मानते हैं, इसलिए वो अपने नाम के साथ अपने पिता का नाम ज़रूर लगाते हैं, लेकिन उनका असली नाम जयेश कुमार सानू है, पर हर कोई उन्हें अपने पापा के नाम यानी कि जान कुमार सानू के नाम से ही जानता है। जैसा कि अब salman khan ने कंफर्म कर दिया है कि कुमार सानू के बेटे जान कुमार सानू इस बार बिग बॉस में ज़रूर नज़र आने वाले हैं, तो हम ये मान सकते हैं कि वो इस बार बिग बॉस में अपना नेम और फेम बढ़ाने के लिए आ रहे हैं। साथ ही हो सकता है कि वो घर में गाना भी गाएं और सबको साथ में गाना गवाएं भी। कितना इंटरेस्टिंग होगा बिग बॉस के घर में कुमार सानू के बेटे का आना, ये तो हमें बिग बॉस शुरू होने के बाद ही पता चलेगा। जान कुमार सानू ने अपनी पढ़ाई Manekshaw Cooper education trust school Mumbai से पूरी की है, जिसमें कि उन्होंने अपनी ग्रेजुएशन की है। आपको बता दें कि 8 साल की उम्र में जान कुमार सानू ने अपनी पहली बंगाली म्यूजिक एल्बम जिसका नाम तोमरा शुनबे तो रिलीज की थी, जिसके बाद से उनका नाम लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में यंगेस्ट सिंगर के नाम पर दर्ज हो गया था। साथ ही उन्होंने टीवी रियलिटी शो रिन मेरा स्टार सुपरस्टार जो कि 2006 में आया था, उसमें भी एज अ कंटेस्टेंट पार्टिसिपेट किया था। 12 साल की उम्र में जान कुमार सानू ने सुपरहिट फिल्म तारे ज़मीन पर का बम बम बोले गाना गाया, जिसके बाद उन्हें बहुत फेम मिला। अब ये देखना होगा कि जान कुमार सानू के साथ और कौन-कौन इस बार बिग बॉस 14 में नजर आने वाला है। इसी तरह की तमाम अपडेट्स के लिए जुड़े रहे हमारे साथ।